Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का टॉपिक जो है वो थोड़ा सा अलग है। आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि आपके पार्टनर की ज़िंदगी में ऐसे क्या राज हैं, कौन से राज हैं जो वो आपसे छुपा रहे हैं। तो चलिए पूरा फोकस अपने पार्टनर पे करिए ताकि हम जान पाएँ कि उनकी लाइफ में ऐसे क्या राज हैं, क्या कोई राज उन्होंने आपसे छुपा के रखा है। तो डियर चलिए जानने की कोशिश करते हैं, या फिर ये राज जो है हो सकता है आपके सामने ओपन भी हो गया हो या फिर ओपन होने वाला है। ठीक है, ये एनर्जी मुझे आई है तो मैंने बोल दिया है कि उनकी ज़िंदगी में कुछ राज हैं जो वो आपसे छुपा रहे हैं। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं कि आपके पार्टनर की ज़िंदगी में क्या राज है जो वो आपसे छुपा रहे हैं। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें कि मेरे व्यूवर्स की लाइफ में जो उनके पार्टनर हैं वो क्या छुपा रहे हैं। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें। चलिए देखते हैं कि क्या छुपा रहे हैं आपके पार्टनर, आपके पार्टनर क्या छुपा रहे हैं। ओ my God, दिख गया आपको क्या छुपा रहे हैं भाई आपके पार्टनर, उनके क्या राज हैं, क्या चल रहा है? आपके पार्टनर कोई केस में फंसे हैं क्या? ठीक है, मैरिड अनमैरिड कोई भी हो सकता है। ठीक है, क्या छुपा रहे हैं, क्या छुपा रहे हैं, क्या छुपा रहे हैं, क्या छुपा रहे हैं? प्लीज यूनिवर्स गाइड करें, क्या छुपा रहे हैं, कौन से राज हैं इनकी ज़िंदगी में। प्लीज यूनिवर्स गाइड करें, कौन से राज हैं इनकी ज़िंदगी में। डियर, जस्टिस और जजमेंट दोनों आए हैं, मतलब कि यहाँ पर कुछ तो गलत हुआ है जहाँ पर आपके पार्टनर को जस्टिस करने की ज़रूरत है, या फिर आपके पार्टनर की लाइफ में कुछ ऐसी चीज़ें चल रही है, ऐसे राज हैं जहाँ पर उन्हें जस्टिस और जजमेंट की ज़रूरत पड़ रही है। एक लास्ट कार्ड, ओके, चलिए बॉटम की एनर्जी। डियर, बॉटम की एनर्जी आप देख पा रहे हैं क्या एनर्जी आई है। ओ my God, बहुत बुरी एनर्जी है। और यहाँ पर एक कार्ड ये भी है, द एम्प्रेस, और वो भी चीज बता रहा है कि क्या छुपा रहे हैं आपके पार्टनर। तो डियर यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है आपके पार्टनर जो हैं टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन हो सकते हैं, वृषभ, कन्या, मकर राशि, एरीज, लियो, सैजिटेरियस। तो डियर मिथुन, तुला, कुंभ राशि भी हो सकती है, और जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, मेष, सिंह, धनु राशि। तो ये राशियां यहाँ पर दिखी है मुझे, ये दोनों कार्ड निकल चुके हैं। उसके बाद में है यहाँ पर द फूल की एनर्जी, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, Taurus, Virgo, Capricorn, the justice, three of wands, Nine of wands and ten of wands क्या है? किस चीज़ को छुप, कौन सा ऐसा राज है इनकी ज़िंदगी का गहरा जिसको लेकर ये इतना बर्डन फील कर रहे हैं? क्या है इनकी ज़िंदगी की कहानी? आप जानना चाहेंगे ना कि आपके पार्टनर की ज़िंदगी की कहानी क्या है? ऐसे कौन से राज है जो ये आपसे छुपा रहे हैं? डियर, आप देख पा रहे हैं कि इनकी ज़िंदगी की जो कहानी है उसमें ऐसे राज हैं। यहाँ पर आप देखिए, ये क्या है? judgement है, judgement है, यहाँ से जस्टिस है। तो डियर, आपके पार्टनर को ये दोनों चीज़ों की ज़रूरत पड़ रही है, judgement भी चाहिए, जस्टिस भी चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि इनके हालात बद से बदतर हो गए हैं, ये छुपा नहीं पा रहे अपने हालात, ना ही कुछ कर पा रहे हैं। आपके पार्टनर जो हैं, कोई ना कोई ऐसा इशू इनकी लाइफ में चल रहा है। मैं आपको बताती हूँ इनकी लाइफ में क्या चल रहा है। इनकी लाइफ में कुछ फाइनेंशियल इशू चल रहा है, ऐसे राज इनकी लाइफ में चल रहे हैं जहाँ पर ये बहुत बुरी तरह से टूटे हैं इस फाइनेंशियल बिजनेस। तो डियर, यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि वो क्या छुपा रहे हैं। आप देख पा रहे हैं उनको जस्टिस की ज़रूरत पड़ रही है, उनको एक judgement की ज़रूरत पड़ रही है, क्योंकि इनकी लाइफ में कुछ तो उटपटांग ऐसा हो रहा है जहाँ पर ये बुरी तरह से उलझ गए हैं। ऐसे राज हैं इनके जीवन के कि जो शेयर नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि अगर इनको ऐसा लगता है कि ये अपने जीवन का राज आपको बता देंगे या ये कोई सीक्रेट आपको बता देंगे तो पता नहीं आप इन्हें छोड़ तो नहीं देंगे, कहीं आप इन किसी की बातों में तो नहीं आ जाएंगे, कोई आपको भड़का तो नहीं देगा। वो बातों को सोचकर ये थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं। हो सकता है आपके पर्सन जो है मैरिड हैं, कोई कोर्ट केस में फंसे हैं, या फिर इनकी लाइफ में कोई ऐसा केस फंसा है, केस चल रहा है जिसमें ये निकल नहीं पा रहे हैं, उसका इनको बर्डन हो रहा है। तो ऐसा राज इनकी लाइफ में चल रहा है, आप देख पा रहे हैं। या फिर मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन की लाइफ में फाइनेंस से रिलेटेड कोई ऐसा राज चल रहा है जिससे बाहर निकलना इनके लिए मुमकिन नहीं है। इन्होंने बहुत हैवी लोन ले लिया है या फिर ऐसे सिचुएशन में उलझ गए हैं या फिर कोई लॉस इनने अभी हाल ही में उठाया है जिसके कारण ये बहुत पछता रहे हैं, बहुत दुखी हो रहे हैं और इनको ये आपको बता नहीं पा रहे हैं, क्योंकि इनको ऐसा लग रहा है कि अगर मैंने आपको बताया तो शायद आप इनको आ, मना कर सकते हैं या फिर आप इनसे दूरी या फिर आप स्ट्रेस ले सकते हैं, आप परेशान हो सकते हैं। तो ये आपको परेशान नहीं करना चाहते हैं, आपकी लाइफ में टावर को नहीं लेके आना चाहते। ये पर्सन जो है बस आपको हैप्पी देखना चाहते हैं डियर, आपको इन सब दुखों से दूर रखना चाहते हैं। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एनर्जीज क्या आई है, बस ये आपको प्यार देना चाहते हैं। किसी भी कीमत पर आपके पार्टनर का जो राज रखने का जो जरिया है, यहाँ पर मैं बता रही हूँ कि वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए राज रखें आपसे कि अगर आपको ये राज पता चलेंगे तो आप अपनी लाइफ में डिस्टर्ब हो सकते हैं।
इनकी लाइफ तो डिस्टर्ब हो ही रही है, तो ये नहीं चाहते हैं किसी तरह से कि आपकी लाइफ भी डिस्टर्ब हो जाए। तो ये आपको पूरा पूरा सपोर्ट करने के लिए आपसे बस राज रख रहे हैं, सब बातें छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, आपके ऊपर प्रेशर नहीं डाल रहे हैं डियर। बस इंतजार कर रहे हैं कि सारा जो बुरा वक्त है वो किसी न किसी तरह से अच्छा हो जाए, इनकी लाइफ से ये प्रॉब्लम हट जाए और ये आगे बढ़ सकें। और उस आगे बढ़ते वक्त में ये ट्रेवल करके आपको अपनी लाइफ में लेके आने के बारे में सोच रहे हैं। तो यहाँ पर हो सकता है कि इनके लाइफ में जो खुशियाँ आने वाली है, तो खुशियाँ कैसी आने वाली है डियर, इनकी लाइफ में कुछ राज ऐसे हैं कि यहाँ पर मुझे कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर एम्प्रेस आई है, तो आप एम्प्रेस को देख रहे हैं, यहाँ पर कुछ गुड न्यूज़, कोई सी गुड न्यूज़ आपके पार्टनर की लाइफ में आई है। अगर आपकी जो पार्टनर है वो फीमेल है तो डियर वो आपको बहुत जल्द ये गुड न्यूज़ दे सकती है कि आप के लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ आने वाली है। एक छोटा सा बेबी आने वाला है जहाँ पर आपके पार्टनर और आप खुशी से रह सकते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है। तो ये राज एक ऐसा तरह का सरप्राइज मिलने वाला है आपकी लाइफ में, एक ऐसा राज आपके सामने लेके आने वाले हैं आपके पार्टनर, जिससे आपकी लाइफ खुशियों से भर जाएगी। तो काफ़ी लोगों के लिए मुझे ये फील हुआ कि हो सकता है कोई गुड न्यूज़ आपकी तरफ आ सकती है, कोई अच्छा समय आपकी तरफ आ सकता है। तो वो चीज़ राज जो है आपका पार्टनर आपके सामने ओपन करने वाला है। आपको यहाँ पर किसी के साथ में आपके पार्टनर जो है जजमेंट करना चाहते हैं, शायद आपके पार्टनर ने किसी का बुरा किया था, किसी के साथ में कुछ ऐसी सिचुएशन करी थी जहां पर उनको बहुत पछतावा है, बहुत दुख है। तो डियर ये चीज़ मुझे समझ में आ रही है कि अभी आपके पार्टनर जो हैं वो इस टावर मोमेंट से गुजर रहे हैं, उनकी लाइफ में ऐसी सिचुएशन बनी हुई है कि वो इस टावर से निकलने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। पर डियर आपको भनक तक नहीं लगने दे रहे हैं कि इनकी लाइफ की जो प्रॉब्लम है, जो सिचुएशन है वो बहुत ख़राब हो गई है। ये पार्टनर जो हैं किसी भी तरह से आपको इतना सा भी एहसास नहीं होने दे रहे कि इनकी लाइफ में सिचुएशन जो है वो पूरी तरह से ख़राब है, टावर चल रहा है या फिर इनकी लाइफ जो है कहीं अटक सी गई है। डियर आप यकीन नहीं मानेंगे, ये पार्टनर बस दिल ही दिल में जस्टिस और जजमेंट की उम्मीद कर रहे हैं कि हाँ मेरे साथ में न्याय होगा। ऊपर वाले की तरफ बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअलिटी से कनेक्ट हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा पूजा आराधना और यही काम को करते जा रहे हैं आपके पार्टनर, ताकि उनके जो कर्मा है, हो सकता है इन्होंने कुछ किसी के साथ गलत किया था तो उसकी माफ़ी ये मांग रहे हैं, क्योंकि इनको यहाँ पर जजमेंट और जस्टिस देना है। तो ये जजमेंट और जस्टिस देने के लिए यूनिवर्स की तरफ हाथ करके माफ़ी मांगते दिख रहे हैं कि इनसे जो गलतियां हुई है, इनसे जो हालात ख़राब हुए हैं या इन्होंने किसी का घर बर्बाद कर दिया है तो उसके लिए ये माफ़ी मांगते दिख रहे हैं। किसी का दिल तोड़ा है तो उसके लिए भी मुझे यहाँ पर यही एनर्जी फील हो रही है कि आपके पार्टनर जो हैं बस यूनिवर्स की तरफ कनेक्ट होते दिख रहे हैं, स्पिरिचुअलिटी से कनेक्ट होते दिख रहे हैं और इनके ज़िंदगी में कुछ ऐसे राज हैं जहाँ पर ये अभी भी मुझे ऐसा लग रहा है इनकी लाइफ में कुछ ऐसे राज हैं जहाँ पर ये ट्रेवल करके जाते हैं, ट्रेवल करके आना जाना करते हैं। हो सकता है कि कहीं बिजनेस का कोई इनके ऊपर बर्डन है, कोई बिजनेस जो है उसमें लॉस फील कर रहे हैं आपके पार्टनर। इनकी लाइफ में ऐसा बिजनेस है, ऐसा कुछ सिचुएशन चल रही है जिसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है, शायद वो लॉस में चल रहा है और आपके पार्टनर उसका बहुत ज़्यादा बर्डन ले रहे हैं, वो लॉस वो सहन नहीं कर पा रहे हैं। पर डियर आपके सामने ऐसा दिखाते होंगे कि वो बहुत हैप्पी हैं, बहुत मौज मस्ती में हैं, बहुत खुश हैं, आपसे शेयर नहीं करते होंगे। कभी किसी किसी के पार्टनर के लिए मैं बोलूँगी कि वो कभी-कभी अचानक से बहुत बेचैन हो जाते होंगे, बहुत परेशान होते होंगे, उनको आप हैरान परेशान देखते होंगे, फ़ोन्स पे भी वो बहुत ज़्यादा सैड एनर्जी में दिखते होंगे। तो ये चीज़ें क्या है उनके इर्द गिर्द है और वो बहुत परेशान है, इसलिए वो इस एनर्जी में दिखते हैं डियर। पर ये आपके साथ में जस्टिस करना चाहते हैं। अगर इन्होंने आपके साथ में किसी तरह का गलत किया है तो ये आपके साथ में भी जस्टिस करेंगे, और अगर इन्होंने किसी और के साथ में जस्टिस किया है तो ये जस्टिस की उम्मीद रख रहे हैं अगर इन्होंने गलत किया है तो। डियर यहाँ से मुझे कार्ड बता रहा है कि ये जगलिंग वाले जोन में है, आपके पार्टनर जो है उनको रास्ता नहीं मिल रहा, बैलेंस बनाने की बहुत कोशिश कर रहे हैं। हो सकता है फाइनेंस में इनकी बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है जिसके कारण ये अभी तक उठ नहीं पाए हैं, इनका लेवल जो है, स्टेटस जो है वो गिर गया है और मुझे ऐसा लग रहा है इनकी हेल्प कोई नहीं कर रहा है, इनके फैमिली वालों ने भी इनकी हेल्प करना छोड़ दी है। तो ये पार्टनर बस ऊपर वाले से बस जजमेंट की उम्मीद कर रहे हैं। किसी ने इनको चीट किया है, धोखा दिया है, किसी ने इनका फाइनेंस पूरा पूरा अपने नाम करा लिया है और आपके पार्टनर की ज़िंदगी में एक टावर आ गया, तो ये राज छुपा रहे हैं। और डियर यहाँ पे बता दूं, किसी के बहकावे में थे आपके पार्टनर ने पूरा पूरा पैसा अपना, पूरा बिजनेस का जो रुपया पैसा था, जो भी इनके पास में प्रॉपर्टी थी, वो किसी के बहकावे में आकर इन्होंने एक गेम खेल लिया, एक ऐसी चाल चल दी जहाँ पर ये पूरा दाव हार गए और इनकी लाइफ में टावर मोमेंट आ गया। उस टावर मोमेंट के कारण आपके पार्टनर जो हैं ये राज जो छुपा रहे थे, जो परेशानियां इनकी चल रही है ना, वो अहम वजह उसकी वही दिख रही है कि इनकी लाइफ में जो टावर आया है उसकी वजह यही है कि इनके जज्बात इस बात की गवाही नहीं दे रहे कि इन्होंने कभी आपसे राय नहीं ली, इन्होंने कभी आपसे डिसीजन नहीं लिया, ये अकेले ही अपनी ज़िंदगी के फैसले करते रहे। आपने कभी इंटरफेयर भी नहीं किया कि हाँ भाई आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्यों अकेले डिसीजन ले रहे हैं। बस ये दिख रहा है कि आपने इनके हर डिसीजन में हाँ भरी है। और डियर आज ये पर्सन जो है अपने गलत डिसीजन के लिए बहुत रिग्रेट फील कर रहे हैं, बहुत पछता रहे हैं। यहाँ पर इन्होंने कुछ ऐसा डिसीजन भी लिया था कि इन्होंने थर्ड पार्टी के साथ में मिलकर आपको तकलीफ पहुंचाई है, आपको घर से निकाला है, तो उसका भी पछतावा मुझे दिख रहा है कि उसका भी इनको टावर मोमेंट से सामना करना पड़ा है और इनके हालात ख़राब हो रहे हैं। तो वो राज ये सबसे छुपा रहे हैं क्योंकि दोस्त यार पूछते हैं कि अरे भाई आपकी लाइफ कैसी चल रही है, आपकी लाइफ में क्या सिचुएशन है, कैसा है, एंजॉय है कि नहीं, फैमिली बड़ी अच्छी होगी। इस तरह से कोई ना कोई इनको टॉर्चर करता है, जिसके कारण ये पर्सन जो है अब पछता रहे हैं कि कैसे मैंने किसी और इंसान की बातों में आकर अपने पार्टनर को अपने से दूर कर दिया था, अपनी लाइफ में मैंने कैसे ये टावर और ये सिचुएशन लेके आ गया था। तो ये चीज़ यहाँ पर आपके पार्टनर को बहुत खल रही है, बहुत परेशान कर रही है। ये डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, आना जाना करते रहते होंगे, टावर मोमेंट में दिख रहे हैं, इनकी लाइफ में स्ट्रगल चल रहा है, परेशानियों से घिरे हुए हैं, बर्डन लेते लेते, धोखा खाते खाते इनको अकल नहीं आई थी। लेकिन डियर अब जब पैसे से इन्होंने धोखा खाया तब इनको रियलाइज हुआ कि इनकी लाइफ में कोई बड़ा चीट कर गया, कोई धोखा दे गया। तब इनको उस राज का पता चला। ये तो खुद अनजान थे, उस राज से ये खुद अनजान थे कि इनकी लाइफ में कोई इनको चीट कर रहा है। ये किसी और इंसान पे बहुत ज़्यादा भरोसा करते थे। हो सकता है कि किसी फ्रेंड्स के ऊपर इन्होंने बहुत आंख मूंद के भरोसा किया था और डियर वो इंसान इनको धोखा दे गया है आपके पार्टनर को। तो ये राज रख रहे हैं। पता है, मैं ये भी आपको बताऊंगी कि इनकी लाइफ में कोई एक अचानक से कोई खूबसूरत सी एनर्जीज आ गई थी, ठीक है। उस एनर्जीज के पीछे आपके पार्टनर कुछ दिन भागे थे, आपसे छुपा के भागे थे, पर डियर फिर आपके पार्टनर का दिमाग ठिकाने आ गया कि मैं कहाँ गलत रास्ते पे जा रहा हूँ, मुझे इस रास्ते पे नहीं जाना, ये मेरा रास्ता नहीं है। तो डियर आपके पार्टनर तुरंत के तुरंत बच के निकल आए उस एनर्जी से। हालांकि वो एनर्जी जो थी बहुत बला के तौर पे थी, आपके पार्टनर के लाइफ में इंटर होने के लिए आई थी, पर डियर यहाँ पर वो सिचुएशन नहीं बन पाई और ये जो आपके पार्टनर थे बच गए। तो बस ये राज भी उनके दिल में ही है, वो बता नहीं पा रहे होंगे आपसे, लेकिन उनकी लाइफ में ये सिचुएशन हुई है कि उनकी लाइफ में कोई इंटर हुआ था और आपके पार्टनर ने उन्हें रिजेक्ट कर दिया है, आपके पार्टनर उनसे आगे बढ़ गए हैं, है ना। ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है। आपके पार्टनर ने किसी को तो अपने दिल में जगह दी थी पहले, आपसे पहले भी उनकी लाइफ में कोई था जिसके साथ में उनका रिश्ता था। और डियर ये वो चीज़ दिख रही है कि इन्होंने आपको ये चीज़ बताई भी होगी कि हाँ मेरी लाइफ में कोई था, पर एक तरफा प्यार था, एक तरफा मोहब्बत थी, मैं पसंद करता था, आज तक कभी उस इंसान ने मुझसे नहीं बोला। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर एनर्जी फील हो रही है कि आपके पार्टनर किसी दोराहे में फंसे थे, किसी ऐसी सिचुएशन में फंसे थे जो पूरी तरह से यही बता रही है कि आपके पार्टनर जो हैं, आपके पार्टनर जो हैं वो किसी और से लव करते थे आपके आने से पहले, उनकी ज़िंदगी में कोई और इन्वॉल्व था। अगर आपके पार्टनर मैरिड हैं तो डियर वो अपने पार्टनर से बहुत लव करते थे, पर डियर उनके पार्टनर ने उनको चीट करा, उनको धोखा दे दिया, उनको एक ऐसे वेट वाली एनर्जी में रखा जहाँ पर उन्होंने उनको कमिटमेंट नहीं दिया। आपके पार्टनर तो चाहते थे कि उनका वेट कर रहे थे, इंतजार कर रहे थे कि वो कमिटमेंट देगा, पर डियर उस इंसान ने कमिटमेंट नहीं दिया और आपके पार्टनर की बेइज्जती हो गई, आपके पार्टनर को रिजेक्ट कर दिया गया। वो राज भी इन्होंने अपनी तरफ ही सीमित रखा है। कुछ लोगों के पार्टनर ने शेयर किया होगा, पर जो एनर्जी यहाँ पर आई है वो मैंने आपको बता दी कि इनकी लाइफ में ये, ये सिचुएशन हुई है और हो रही है कुछ लोगों की लाइफ में। पर डियर यहाँ से मेन जो निकला है, अभी आपके पार्टनर की एनर्जीज में टावर चल रहा है, आपको पता चल जाएगा कि आपके पार्टनर कुछ राज छुपा रहे हैं तो टावर चल रहा है, जगलिंग वाले जोन में है, कुछ जस्टिस की उम्मीद कर रहे हैं, या तो ये आपके साथ में जस्टिस करेंगे धोखा चीट करने का, या फिर ये अपनी ज़िंदगी में कुछ न्याय मांग रहे हैं, इनके हक का कोई लेके चला गया है, फैमिली वालों ने बराबर न्याय नहीं करा है, फैमिली वालों ने कुछ गलत न्याय करा है, किसी के हिस्से में कुछ ज़्यादा दे दिया, किसी के हिस्से में कुछ कम कर दिया, तो वो चीज़ के पीछे आपके पार्टनर कोर्ट केस वगैरह या जजमेंट की उम्मीद करते हुए दिख रहे हैं। काफ़ी लोगों के पार्टनर को या पार्टनर की तरफ से गुड न्यूज़ आपको मिल सकती है, ये भी एक राज है। उनके दिल का बहुत बड़ा या फिर उनके दिल में बहुत बड़ी तमन्ना है, इस राज को दबाए रखे हैं, या फिर आप में से कोई है जो आ, ये एनर्जी में है जिसके कारण आपके पार्टनर जो है इस राज से अभी अपने घर वालों को नहीं बताया है कि हाँ आप और इनके बीच में कुछ ऐसा हुआ है कि यहाँ पर माहौल कुछ खराब है। तो ये एक राज है जो छुपा हुआ है, दुनिया के सामने नहीं ला सकते हैं आपके पार्टनर, क्योंकि यहाँ पर मुझे कुछ एनर्जीज अच्छी नहीं दिख रही है, शायद शादी नहीं करी है या आपके साथ में न्याय नहीं हुआ है, किसी की एनर्जी निकल के आई है। तो डियर कोई तो है जो प्रेग्नेंट है बट आपके पार्टनर घर वालों को नहीं बता सकते, ये एक राज है। तो यहाँ पर ये एनर्जी का आना पता नहीं किससे रेजोनेट होगा, पर कोई तो है जिसके लाइफ में इतनी प्रॉब्लम चल रही है। ओके डियर, तो ये है आपके पार्टनर के कुछ राज जो आपसे वो छुपा रहे हैं, जिस राज में वो बंधे हुए हैं, जिस राज से उनकी लाइफ पूरी तरह से टावर मोमेंट में आ गई है। उनके रा, राज जो है उन्हें सोने नहीं देते हैं, उनके राज जो है उन्हें बर्डन की तरह चुभते हैं। उनको ऐसा लगता है कि मैं कब तक ये बर्डन उठा के आगे बढ़ूंगा, कब तक ये बोझ उठा के आगे बढ़ूंगा। उनको राज को शेयर करने के लिए कोई मिल नहीं रहा है, वो बस जगलिंग वाले जोन में है कि अगर मैं किसी को अपने राज बताता हूँ तो कोई मेरे राज का फ़ायदा ना उठा ले, कोई मेरे जज्बातों का फ़ायदा ना उठा ले। बस आपके पार्टनर जो है इसी बारे में सोच रहे हैं और वो किसी से धोखा नहीं खाना चाहते। कहते ना कि एक बार धोखा खाने के बाद में इंसान जो होता है वो दूसरी बार कभी कोई गलती नहीं करता है। तो वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है कि ये पार्टनर जो है धोखे से डर रहे हैं। एक बार दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पीता है।
तो वही बात यहाँ पर दिख रही है कि आपके पार्टनर की फीलिंग्स में वो पार्टनर अब पूरी तरह से अपने राज को अपने तक ही सीमित रखने की कोशिश कर रहे हैं। हो सकता है किसी एक दो के जो पार्टनर है उन्होंने शेयर की होगी कुछ बातें जो मैंने बताई है, बाकी के पार्टनर जो हैं छुपा के बैठे हैं, आपसे प्यार भी करते हैं, आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ये भी एक बहुत बड़ा राज है कि वो अकेले अकेले आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आपको लेके बहुत सपने देखे जा रहे हैं, मैनिफेस्टेशन किया जा रहा है, किस तरह से आपको अपनी ज़िंदगी में लाया जाए, इंतजार की घड़ियाँ जो है उनसे सहन नहीं हो रही है, आपको ऑफर देना चाहते हैं, आपकी तरफ एक सुनहरा पल लेके आना चाहते हैं, क्योंकि अब आपके साथ में वो एक अच्छा लाइफ जीना चाहते हैं। तो वो चीज़ों के लिए ये आपके साथ में जजमेंट करना चाहते हैं, ये अपने राज आपके सामने ओपन करना चाहते हैं, पर डियर डरते हैं कि बस इन राजों के खुलते कहीं आप इनको छोड़ के ना चले जाएं, आप इनको धोखा ना दे दें, है ना। ये चीज़ों से डर रहे हैं आपके पार्टनर। चलिए कुछ इमेजेस निकालते हैं, इमेजेस के थ्रू देखते हैं कि क्या आता है, आपका या आपके पार्टनर के इमेजेस हैं या नहीं। ओके डियर, तो चलिए। ओके, तो मैसेज निकल चुका है डियर। यहाँ पर जो मैसेज नहीं है, इमेजेस, ओके, मैं खो जाती हूँ सपनों में, है ना। ए है, एफ है, ई है, हो सकता है आपका या आपके पार्टनर के नेम के इमेजेस हों। डियर यहाँ पर कोई डेट निकली है, यहाँ पर है seven eight two one and five. Okay, ये डेट हो सकती है, आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। और डियर मैं यहाँ से भी बताऊंगी कोई डेट आपको कि हो सकता है आपकी डेट ऑफ बर्थ हो या आपके पार्टनर की डेट ऑफ बर्थ हो। है। देखिए यहाँ पर कुछ इमेजेस हैं, आप देख लीजिए, आपका या आपके पार्टनर के नेम के हो सकते हैं। कुछ डेट ऑफ बर्थ है five one two eight seven. Okay dear, तो यहाँ पर N L zero N L O M C P F D A E F A. Okay, ये इमेजेस निकले हैं। कुछ डेट बता देती हूँ डियर, यहाँ पर कुछ खास डेट निकली है, वो है ten number, nine number. Nine number हो सकता है आपकी डेट ऑफ बर्थ हो, आपका बर्थडे हो, किसी का बर्थडे हो सकता है। और यहाँ पर फाइव नंबर हो सकता है, सिक्स नंबर हो सकता है खास, टू नंबर यहाँ पर खास हो सकता है आप लोगों के लिए, थ्री नंबर और नाइन नंबर। नाइन नंबर मुझे बहुत ज़्यादा खास लग रहा है, तो नाइन है यहाँ पर, और थ्री टू वन। ओके, तो ये डेट ऑफ बर्थ हो सकती है आपकी, आपके पार्टनर की। चलिए आपके पार्टनर के राज मैंने आपको बता दिए, आप देख लीजिए आपके पार्टनर के क्या राज हैं, क्या छुपा रहे थे, क्या है उनके दिल में, है ना।